बुल्टिन की शुरुवात में आपको लेकर चलते हैं सीधे विनोथ कुमार बिनी की प्रेस कॉन्फरेंस में और उन्होंने ये बात साफ तर पर कही थी कि आज प्रेस कॉन्फरेंस कर वो कई बड़े खुलासे कर सकते हैं गुरुजी को रख शाक्षी मानकर जितने भी हमारे इस देश में धर में जाती हैं सबको शाक्षी मानकर अपनी बात जो कहूँगा उसमें कोशिश करूँगा कि मैं सो पर्शेंट सच बोलने का प्रियास करूँ क्योंकि ये सच की लड़ाई है सच की लड़ाई में आप लोगों का भी बहुत मैत्पून योगदान रहा है आज यह प्रेस रहमेंस इस देश के इतियास के लिए हम सब लोगों के लिए एक आम आदमी के लिए बहुत मेहत्मून प्रेस काउनव से जो आप लोगों ने पिछले दिनों देखे हैं जो आम आदमी पार्टी ने आप लोगों के बीच में किये थे वही मुद्रे हैं, लेकिन उन में क्या बदलावाईया, क्या फेरा हुआ है, क्या रवीपन बैठ हुआ है, क्या करनी और कतनी ने फर्क आया है, वो आप लोगों के सामने में बताऊंगा, और उसके बाद पाटी की कुछ Сामें जो पिछले दिनों मैंने देखी, पिछले दिनों में जो बने देखी, पार्टी के अंदर की जो कारे commen लिए उसको देखा, वो आप सब लोगों के बीच में उसके बाद जितने सवाल आप लोगों के होंगे, पूरी मांदर इस अच्छाई से प्रियास करूंगा को उनका जवाब दे पहूं आप लोगों को क्योंकि दस बज़े का मैंने आपसे प्रमिस किया तो मैं ठीक टाइम से आप लोगों के बीच में हूँ सबसे पहला सवाल है कि आम आदनी पार्टी बनी क्यों आम आदनी पार्टी किसी को मुक्मंत्री बनाने के लिए किसी को MLA बनाने के लिए किसी को MP बनाने के लिए नहीं बनी आम आदनी पार्टी देश की जनता ने पिटले 10-15 वर्षों में दिली में भरष्टाचार, देश में भरष्टाचार, महिला उत्पीडन और जितने भी तमाम मुद्दे थे उन मुद्दों से परिशान होकर एक अंदोलन चला, उस अंदोलन से निकल के पार्टी बनी और उसमें अंदोलन का बहुत महत्पूर गुविका रही इस देश में आम आदनी पने इनी कारणों से की वज़े से दिली में विदांसभा चुना में बहुत अच्छी बड़त भी आसिल की और दिली सरकार ने बनने से पूर सरकार बनते समय सरकार ने जो वादे किये थे वे वादे लेकर सरकार की कतनी और करनी में फर्क आ गया वो क्या फर्क है वो आप लोगों के बीच में अभी मैं रखने जारा हूँ पहला मुद्दा है हमारा पानी का चुना परचार के दोयान पार्टी ने और मैंने परतेक मंच से 700 लिटर स्वच पानी हर गर को मुद्द पहुचाने का वादा किया था 700 लिटर से उपर पानी का बिल देने की बात की गई थी किन्तु मैं फर्ष्टो बनाते समय बड़ी चत्राई से इसमें 701 लिटर पानी होते ही पूरे पैसे लेने की बात जोड़ दी गई आप दिल्ली की जनता से एक बात पूछिएगा जितने मंचों पे हमने बात कही हमने ये बात कही कि 700 लिटर हर गर तक साप सच पानी पहुंचाया जाएगा और वो बिल्कुल मुफ्त होगा और उसमें मैंफर्ष्टो बनाते वक्त एक बहुत चत्राई से एक बात जोड़ दी गई कि 701 लिटर से जो ज़्यादा पानी खर्च करेगा वो उसे पूरे पैसे देने होंगे मैं बता दूं मैंफेस्टो मेरे खाल से 2% लोगों के बास भी नहीं पहुंच पाता है कितने लोग मैंफेस्टो पढ़ पाते हैं अब बता ही है जितने पत्रगार में दो मेरे साथ है अप लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं यह सीधा सीधा जिस मंच से मैंने बोला अर इस सब्दों का खेल है यह सबसे बड़ा धोका है दिली की जंता के साथ दूसरी बात दिली में जब पिछले दुनों अर्विंद भाई ने अंसन किया था पानी को लेके बिजली को लेके तो उस समय एक बात बहुत जोर सोर से कही दिए थी कि दिली में जो जितने भी पानी के नाजायस बिला रहे हैं उनको जंता देना बंद करें और उसके समर्थन में दस लाग बावन हजार लोगों ने अपनी समर्थन की चिठियां आमादी पार्टी के जहां अंसन इस्तान पे सीमापुरी में हो रहा था वहां लोगों ने दी और उनसे ये भी कहा गया कि जब वाले और बड़े-बड़े ओफिसेज में बैट गए उनके पास जंता को प्रयास भी किया तो जंता पहुंच नहीं पाती है फेस करना पड़ता मेरे जैसे लोगों को क्योंकि हम आप जंता के बीच में बैटने वाले रोड रोड पे बैठने वाले लोग तो यह फेस करने बैटने वाला नहीं है इसे बड़ा दंतिले की जंता के साथ क्या दोका हो सकता है दूसरी बात थी बिजली बिजली में हमने सीदा-सीदा हर मंच में एक बात कहीं थी मैंने भी कहा अर Magic ने भी ने ब्लगा जितने परवक्ता थे उससप 먹는 कहा कि हम पचास-पच्छर द किसी का 10,000 बिल आएगा तो 5,000 बिल होगा, किसी का 1,000 बिल होगा तो 500 रपे होगा, यह सीधा सीधा सिधा सबको बोला गया था, दिल्ली की चंता को यही मैसिज था, और उसके बाद यह कहीं नहीं था कि भई, कोमर्शल के साथ हम भेदबाव करेंगे, कहीं इंडर्श्टल के यूनिट वाली स्कीम बनाई, और सब सीधी देके अपनी पीट थपाने सुसूर कर दी, पीट थपाने सुसूर कर दी, यह बहुत सरमनाक चीज़े हैं, यह दिल्ली की जनता को गुमरा करने के लिए तरीका था, आपको क्या जलती थी तनी, आपने तीन महीने का समाध दिल् सुस कर रही हैं, यह उसके बाद सेम कंडिशन जब दिल्ली में पानी और बिजली का अंदोलन चर रहा था, उस समय दोनों क्योंकि 10,52,000 चुठियां लोगों ने साइन की थी, उनसे भी यह प्रॉमिसिस किया गया था कि जब दिल्ली की जनता में सरकार बनेगी, तो आप ज जायस बिल देना बंद कर रहे हैं, सारे बिल आपके माफ कर दी जाएगे, और आज उनका कोई नाम लेने वाला नहीं है, दिल्ली की जनता ने 10,52,000 परीवानों ने चिठ्थी साइन करके अप दी, उसमें हजारों लोगों के उपर चोरी के केस बने, लोगों के कनेक्शन इसका जबाब कौन देगा? इसका जबाब कौन तलास हागा के उन लोगों के साथ क्या होगा, जिन लोगों ने वो बिल आपके समर्थन में बढ़ेगे, आज आब उसकी बात करने के तयार नहीं है, आपके बास कोई पालची नहीं है उसकी, किसको फेस करना परता है, मेरे इसके लिए मैं आपके माध्यम से सभी चैनलों से भी अन्रोद करूँगा और मैं भी एक प्रयास करूँगा कि कम से कम एक नई चीज निकल के आए आम आदनी पार्टी राय समारी पे बहुत जादा जोर देती है हमने भी पिठले दिनों राय समारी बहुत कराई है इन दो मु लोग बिजली आंद्लों में हमारा साहिगो करेंगी उनके बिल सरकार बनने के बाद माव करदी जाएं Mediter सभी प्रोद करेंगे थो यह बात कहीं दैडाव अपके ब्लग कर दिये जाए गए estás. चोरी के जितने केस हैं वो वापिस दे ले जाएंगे यह बात कही थी कि नहीं कही थी यह पूछने का सवाल है राई सुमारी कराईएगा अगर मैं जूट बोल रहा हूं दिली की जनता यह कहती है कि मैं जूट बोल रहा हूं तो दिल्ली की जंता से अब रहाए सुमारी कराई है करने के बाद में ये पूछिए के बहुत बढ़ा मुद्दा था जिस पर ये पार्टी बनी अन्ना जिवाला चनलोकपाल जनलोकपाल जिस बनाने की बात ही तो तो उसमें एक टाइम आउंट प्रोगाम बनाया गया था ये बनाया गया कि सरकार बनने के 14 दिन के बाद 29 तारीक को दिल्ली में जनलोकपाल लागुत कानून पास कर दिये जाएगा 29 नॉब्बर वो डेट थी मैं मानता हूं कि सरकार 28 तारीक को बनी उसके बाद ये 15 तारीक से पहले जो कल लेट गई है क्योंकि कल 19 आज 19 दिन हो गए है आज तक उनके वादे के अनुसार ये कानून बन जाना चाहिए था क्यों नहीं बना इसके बीचे मंसा क्या है आपकी कि जनता के सामें आपको इसपर्ष्ट करना होगा ये वादे अगर आपने 15 दिन का प्रोमिस इस किया तो कि आपके दिनों का सीमा समय सीमा जो निधारित करते हैं उसकी कोई वैल्यू नहीं है आप जनता को जो मर्दी स्टेट्मेंट ये देते हैं आप ये बोल जैते हैं कि तो 15 दिन कहा गए आपके आपने तो देट निस्चित की बेट निस्चित करने के बाद भी हम मानते हैं दिली की जनता मानती है चलो 15 दिन लेट के सब्सकाने की बात की थी अगर मैं 10 बष्ध के 5 गाता तो मैं किसे कलमेट मतल स्क्मिंट म опас को रखने में कहीं ना कहीं मुझे लगता कि मैं इन SUBSCRIBE करो हूँ संवें की बहुत बड़ी सीमा होती है क्योंकि समय हमारे पसे हैं कितना दो महीने कि और यह उसी तरह दो महीने किसी तरह गुजार के आचार संकता लग जाए लोग सबाद चुनाव आ जाए हम लोग सत्ता भोगें यह इनकी मुझे लगता है अंदर से मंसा है कही ना कहीं यह बहुत चिंता का विश्य है क्योंकि हमने अगर वादे की है तो पूरा करना चाहि मैंने अपने दीवन का दस साल वो प्रॉलिटिकल जीवन के दस साल उस समय इस पार्टी को देने शुरू किया जब इस पार्टी के बास कुछ नहीं था मुझे बहुत दुख भी होता है कहते हुए कि यह लोग जब यह कहते हैं कि मैं पदका लाल्ची हों मुझे लोग सबाचिकर चाहिए मुझे विदान सबाचिकर चाहिए यह बहुत सरमनाक बाते है जिस दिन मैं आपकी पार्टी में आया तो आपके बस देने के लिए था क् आप क्या दे सकते थे मुझे, सच बताओं तो आपको मैंने दिया, एक जनता का चुना हुआ भजन पर दिली दिया, पहला पार्शन के रूप में एक आदमी आपको दिया, मैंने आपको एक नाम दिया, जिसको अरविन भाई ने लगबगर 200 सभाई अगर दिली में की होंगी, तो मेरी विचार धारा को लेके जो मुहला सभा कॉंसेप्ट अरविन भाई ने सब मंचों पर कहा, उसमें से 190 सभाउ में मेरा नाम लिया होगा, मेरे नाम को यूज किया है, मेरे जो कारे सलिए उसको यूज करके दिली की चंता को एक सपना दिखाया है, उन्होंने सपना द दस वर्षों में अपन वाग़ चेतर में उसको शरतकार करे दिखाया, सुवह में अपने आप करके दिखाया, सारी चीजे, मैं बादों पे विश्वास भरता हूं, आज मुझे लाल ची बोलते हैं, इसके बाद महिलाश्रक्षक की में बात करता हूं, आज में सुबह अकबार जैसे उठा मेरे सामने एक अकबार आया बहुत चिंता का विसा है कि नई दिली रिलेशन के पास एक विदेशी महिला के साथ ग्यांग रेख हुआ उस पर को इस्टेटमेंट देने वाला नहीं है अगर आज मालो इस सरकार की को दूसरी सरकार होती तो कि मैं ग्यांदो फोर्स बनाने की इस सबसे पहले कामों में सबसे पहली पंक्ती में सबसे पहला नंबार होना जिए जिसका जो पितले देश ने दो फिटले दो सालों में इतने बड़े-दोलन जिस दीज के लिए हैं उसको आपने उस मुद्धे को गहन कर दिया? आपने इ उसके चुनाव लड़ते लड़ते ठीकडार्वाथा की नहीं ठेकदार पर्था के साथ तार जो लोग काम कर रहे हैं, उनको आपने बोला था कि हम तुरंट उनको पक्का करेंगे, आज लोग आपके सचवाले में आपसे मिलने जाते हैं, आपके समय नहीं है, कैसा वादा आपने किया, जनता के साथ आपके क्या करनी और कत्नी में फर्क न डाने वाला नहीं है, आप विडिया को ब्लाते हैं, आपने साथ फोटो कि कुछ बाते हैं, घर जाके सोगाते हैं, ऐसे देश चलेगा क्या, यह वस्तिव्था है कि साथ गात का नाम दिया, सब लोग समझते हूँ कि साथ गात क्या होता है, शुराव के धौराण हमने कशम भी राजनीतिक पार्टी से ना समर्थन लेंगे ना देंगे लेकिन पर्दे की पीछे बहुत चत्राई से चंद लोगों उन्हें मिलकर सरकार बनाने का जाल बुना मिलाकर उसका यह सामने पूर मुकमंत्री और भष्ट करमचारियों के खिलाब आज तक एक आदेश तक नहीं दिया कि इनकी जांच की जाए आपने इक आदेश तक नहीं दिया कि जो लोग जिन पर आपने जिस मुद्दों पर आपने जिस मुद्देश अपने आटों की पीसे लगा लगा कि पोष्टर पूरी दिली को यह बताया कि दिली की मुकमंत्री भष्टाचारी है डिली के मंत्री भष्टाचारी है आज आप उनकी खिलाब सरकार बनने की 19 दीन भी आबाद भी आपने एक भी इकवारी तक उनके खिल करेंगे इसका मतलब आज से पहले जितने बादे आपने मंच पे खड़ो कर किये क्या वो सब भूटे थे आपके पास कोई प्रयाफ सबूत नहीं था आपके पस सबूत नहीं था तो आपको किस ने अधिकार दिया किसी को बश्टाशारी कहने का यह बड़ा सवाल है अगर मंत्री को मंत्रियों को बिना सबूत के भरश्टाचारी कहा यह चंता का विश्य है ऐसे वाक्य हम सम लोग को सोबां नहीं देते हैं इसके लावा कि बहुत सारी चीजें हैं शुत्र बताते हैं कि पूर्वी दिल्ली के सालसर संदीद दिक्सिस से अर्विंद केज़ाल की बहुत नजदी किया है बहुत घनिश मेत्रता है यह पूरी देश ने देखा है पितले दिनों सारे सुत्र बताते हैं और मैं भी स्वेम इस बात का विल्कुछ अच्छी तर जानता हूं इसी का परिणाम है कि आज जितने भी महत्पून फैसले आमाद्नी पार्टी में हो रहे हैं उसमें कॉंग्रेस नेताओं के द्वारा दिये गए आदेश की तरह हैं वो कही न कहीं कॉंग्रेस के वो लोग आदेश कर रहे हैं उसका पालन किया जा रहा है माद्नी पार्टी में आज जो सांटगार्ट पिटले परदे के पीछे हुई है वो इस बात को साबित करती है कि कहीं न कहीं ये लोग मिले हुए इसे पता चलता है कि जो पहले दिन जिल्ली की जनता को ये बोला गया था कि हम जिल्ली के सरकार बनने के 6 मेनी के अंदर उन भरष्टाचारियों को जिल के अंदर भेज देंगे तिहार जिल में यूज नाम यूज किया गया आज वो विशे भरष्टाचार का गौन हो गया कहीं कहीं लुक्त हो गया यह बड़ा चिंता का विशे है कुछ बाते हैं पार्टी के लिए क्योंकि मैं पिछ्चे स्क्रिनिंग कमेंटी में था और दिल्ली की जनता के साथ जो धोका हुआ जो एक हाइट हाइप फ्रोफाल ड्रामा हुआ हुआ वाप लोगं को पीच में जरूर शेयर करना चाहा हुँ क्योंकि मैंस कि कमेंटि में था मैंने सब अपने सामने सब चीज़ें देखी हैं Apps I am मैं इस भात को बताने से पtw登録uk और छीज़े और बताधू मैं आपको हमारे इस मंतरियों ने एंपियों ने मुकमंतरियों में एक बात गैए थी कि हम ना अगर जनता उस पे विरोध ना करती तो क्या मुखमंत्री उस पर ना रह रहे होते निस्चित रह रहे होते हैं उनकी इच्छा हैं बनो कहमेत्व कांग्षा हैं उनका इच्छा थे कि मैं बड़े मंगले में रहूं लेकिन उसका रूप बदल दिया उनने कहा कि इसमें रहती यह एक अलग से एक फ्लेट के नाम पे बड़ा बंगला लेकिन जनता ने विरोध किया तो उसको उनको पीछे हटना पड़ा अपना पीछे किसना पड़ा अप्छी जब हार बाकी मंत्रियों में जो जो फेब में यार फेश्टू में कुछ मंत्रिया रह रहे हैं कुछ और लोग रहे हैं उन्होंने भी बड़े बड़े चार्चार फ्लेट के अपने लेके ऑफिस और घर बना लिए विधानसभा चुनाओ को लेके कुछ बाते मैं आपसे करना चाहता हूं क्योंकि मैं पिटले दूनों रहा लिए विधानसभा चुनाओ जो टाट का बटवारा हुए था उसमें बहुत बड़ा भस्टचार हुआ हुआ सो जो बीदासभा इंगे ठिकट प्टले दो बटए daha i OS में बड़े भलश्टचार हुए पराइवा साध दो तरह होती है एक परिभासा होती है कि सीधे-्सीधे पैसे लेना देना किसी को देना किसी को रिस्पत लेना एक होता है किसी के अधिकारों का का हरन करना किसी के अधिकारों को चीन के किसी और को देना ये भी एक अपने आप में परश्टा चाहर है और मेरे खाल से मैं जानता हूं कि पैसे लेने देने ज्यादा आदमी का किसी का किसी की चीजों को चीन के किसी और को देना ये बड़ा हश्टा बश्टा चाहर है इसमें जब लक्ष्मी नगर सीट की जो स्क्रीनिंग कमेटी की मिटिंग हुई थी तो उसमें ये तैथा के विनोत कुमार बिन्नी वहां से चुनाव लड़ेगा ये तैथा कि पटपट गंज से मनिश शोधिया चुनाव लड़ेगा ये तैथा कि लार्केव पुरम से साजिया हिल में चुनाव लड़ेगी ये तैथा कि बाबरपूर से हमारे गोपालाय जी चुनाव लड़ेंगे ये तैथा कि मालुई नगर से शौम से करदी चुनाव ल कि आगर आप लोग चुनाव लड़ना होगा क्योंकि आगर आप लोग चुनाव पार्टी कैसे लड़ेगी हम लोग आगे कैसे जाएंगे आपको इस दिली से कोई सीट देख लीजिए जहां से ठीक लगें आपका हम फाइनल कर देगे मैंने उनको मना कि आरुंद भाई कि मेर का प्रस्ताव सुईकार किया और मैंने उन्होंने मुझे स्वेम मनिश शोद्याजी ने स्वेम मुझे साइन करा के अपने हाथ से दिये